कैसे हो ट्रेडर्स, स्वागत है आपका Trading Masters चैनल पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ट्रेडिंग। सबसे पहले हम मार्केट को एनालाइज करेंगे, उसके बाद ही ट्रेड मारेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। और अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो प्राइस और डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं मार्केट कैसी चल रही है। अगर आप देखो तो यहाँ पे तो ओवरऑल तो सपोर्ट एरिया ही है, ये आप देख सकते हो पूरा सपोर्ट लेवल है। तो मैं देखना चाहूँगा ये कैंडल कैसे क्लोज होता है, उसके बाद ही मैं ट्रेड मारूंगा, ठीक है। ओके, रिजेक्ट हो रहा है। ओके, यहाँ पे मैंने रिजेक्शन देखा। ओके, तो यहाँ पे मैं दो ट्रेड मार दूंगा हायर ऑप्शन के लिए। मैं क्यों बायर्स के साथ गया, क्योंकि ये पूरा एरिया जो है ना वो सपोर्ट एरिया है, यहाँ से बायर्स ही आ रहे हैं। अगर ये मार्केट थोड़ा नीचे भी गया तो यहाँ पे ही नेक्स्ट सपोर्ट है, उसे टच करके ऊपर चला ही जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मार्केट आप देख सकते हो रेंजिंग मार्केट की तरह साइडवेज कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो यहीं पे सपोर्ट है, इसके लिए मैं बायर्स के साथ गया। हमेशा याद रखो जहाँ पे सपोर्ट एरिया आपको दिखे तो आपको वहाँ पे रिवर्सल की ट्रेड मार देनी है। इसके लिए मैंने यहाँ पे रिवर्सल की ट्रेड मारी। हमेशा ये चीज़ आपके दिमाग में रखना, बहुत सारे लोग यहाँ पे सेलर्स के साथ चले जाएंगे लेकिन वो गलत है, वैसा नहीं करना। आपको हमेशा जाना है रिवर्सल के साथ, क्योंकि ये सपोर्ट एरिया है पूरा, ठीक है। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में मैं इस ट्रेड को वापस अच्छे से समझाऊंगा। ओके, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने दोनों ट्रेड विन कर ली। जैसे मैंने बताया था कि यहाँ पे बायर्स ही आएंगे। अब मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ मैं क्यों यहाँ पे बायर्स के साथ गया। तो पहली चीज़ देखिए, पहली चीज़ तो आप देख सकते हो यहाँ पे सपोर्ट लेवल है, ये रहा आपका सपोर्ट, ठीक है। ये आपका सपोर्ट लेवल है, इसको आप सपोर्ट एरिया भी बोल सकते हो। अगर ऐसे लोगे तो ये पूरा का पूरा सपोर्ट एरिया है। यहाँ से बार-बार बायर्स आ रहे, मतलब कि ये एक सपोर्ट एरिया है। वहीं पे आप देख सकते हो ये रेड कैंडल आई, ठीक है, ये रेड कैंडल सपोर्ट एरिया पे आई। और नेक्स्ट चीज़, ये जो रेड कैंडल है ना, उसने यहाँ पे टच किया और फिर ऊपर चली गई और फिर क्लोज हो गई। इसके लिए मैं नेक्स्ट कैंडल पे बायर्स के साथ ही गया, क्योंकि यहाँ पे जो है वो बहुत ही अच्छा सपोर्ट लेवल है। अगर मार्केट नीचे भी जाता तो रिजेक्ट होके ऊपर जाने ही वाला था। ये चीज़ मुझे बहुत अच्छे से पता थी। तो हमेशा याद रखो ऐसे सिचुएशन में रिवर्सल की ट्रेड ही मारनी है। इसके लिए मैंने यहाँ पे रिवर्सल की ट्रेड मारी और दोनों ट्रेड विन कर ली। तो ये चीज़ अपने दिमाग में रखना, कभी भी ब्लाइंडली कहीं पे भी ट्रेड मत मारना। अगर आप ब्लाइंडली ट्रेड लेते हो इसका मतलब कि आप जुआ खेल रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे ही एनालाइज करो। और मार्केट भी यहाँ पे रेंज में घूम रही थी, आप देख सकते हो एक रेंज में। तो इसके लिए रेंजिंग मार्केट का कोई ट्रेंड नहीं होता। इसके लिए मैंने जैसे ही ये सपोर्ट एरिया के पास आई, मैंने हायर ऑप्शन की ट्रेड डायरेक्टली मार दी। तो हमेशा आपको ऐसा ही करना है और ऐसे ही ट्रेड मारनी है। अगर आप ऐसे ट्रेड मारोगे तभी आप विन करोगे, नहीं तो आप फिर कहीं पे भी कोई भी ट्रेड मार रहे हो बिना मार्केट के नॉलेज के बगैर, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये चीज़ मेरी हमेशा याद रखना। तो टोटल हमने यहाँ पे दो ट्रेड ली और दोनों ट्रेड विन की और दो ट्रेड में करीब पंद्रह हज़ार रुपये का Profit बनाया। तो यहाँ पे मैं क्लोज़ कर रहा हूँ। और अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो मेरा टेलीग्राम लिंक और ईमेल डिस्क्रिप्शन में मुझे कांटेक्ट करने के लिए आपकी मैं वन ऑन वन क्लास लूँगा, जिसमें मैं सिर्फ आपको ही सिखाऊंगा, कोई और नहीं होगा। मेरे कोचिंग क्लास की प्राइस है वन फिफ्टी डॉलर। आप गूगल पे जाके लिख सकते हो one fifty dollar into I N R, आपको पता चल जाएगा। मेरा स्टूडेंट का रिजल्ट देखना है तो टेलीग्राम चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में, Trading Masters का ऑफिशियल चैनल ज्वाइन करना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thank you, God bless you all and have a successful trading.